सभी को नमस्कार। आज हम green tv के सौजन्य से green tv की टीम के साथ जनपद बिजनौर के हरगनपुर गांव में आज आप आए हुए हैं, जहां पर एक प्रगतिशील किसान हैं श्री शरद कुमार सिंह जी, जिन्होंने तिल की खेती की शुरुआत की है इस वर्ष से अपने खेत पर। क्योंकि ये शरद कुमार सिंह की अगर बात की जाए तो ये बेसिकली धान, गेहूं, सरसों, मूंग, उड़द, मसूर, इन सब की खेती करते आए हैं। बेसिक गन्ने की खेती करते नहीं है और तिल की खेती की शुरुआत उन्होंने इस बार किया है। तो हम आज शरद जी से बात करेंगे कि आपने तिल की खेती क्यों करने का सुझाव कहाँ से मिला है आपको और तिल की खेती करना क्यों चाहते हैं। शरद जी।
मैं शरद कुमार, ग्राम हरगनपुर, विकास खंड कोतवाली, बिजनौर का रहने वाला हूँ। मैं तिल की खेती, ये केवीके के जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने मेरे को सुझाव दिया कि तिल की खेती आप करिए। तिल की खेती करने का मेरे को इसलिए लगा कि हमने बचपन में तिल का तेल खाया था और तिल के तेल खाने से ये होता है कि आप विंटर्स में, ठंड में हमको ठंड नहीं लगती। तो ठंड ना लगने का कारण से भी तिल, अगर आप तिल का तेल खाते हैं तो इससे ज़्यादा फ़ायदा रहता है और आपका सेहत को भी तंदुरुस्त आप रहेंगे।
शरद जी, अगर बात करें हम तिल की खेती की, तो तिल की खेती की अगर शुरुआत करते हैं, इसमें अगर बुआई, जुताई और खाद वगैरह के खर्चे की बात होती है तो सामान्य खेती की अपेक्षा इसमें खर्च ज़्यादा लगता है या कम लगता है, इसके बारे में थोड़ा जानकारी देने का कष्ट करें।
देखिए, अभी तक मैं इस साल पहली बार तिल की खेती कर रहा हूँ, तो अभी तक इसमें हमने जो भी अपना देखा है कि इसमें खर्च कम होता है। दूसरा चीज़, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यह है, अगर आप ये देख रहे होंगे यहाँ मधुमक्खियाँ उड़ रही हैं, तो ये इसके फूल से मधुमक्खियाँ का भी होता है। ये कहा जाता है कि मधुमक्खियाँ का से जो पॉलिनेशन होता है वो उससे ज़्यादा फ़ायदा देता है, तो एक ये भी बेनिफिट है। और इसमें अभी तक कोई खर्च हमारा ज़्यादा नहीं आया है और तिल करीबन 100 ग्राम करीबन पड़ता है इसमें, और ज़्यादा पड़ना पड़ के इसमें जुताई वुताई ज़्यादा काम की ज़रूरत नहीं है, पानी देने की ज़रूरत नहीं, खाद देने की ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं, खर्चे के नाम पे कुछ इसमें है नहीं। अब इसकी जब पैदावार आएगी तो उसके बारे में बताएंगे। वैसे तो बताते हैं कि ये 5 कुंटल एकड़ करीबन निकल जाता है।
जी, जैसा कि शरद जी ने बताया आप सभी लोगों को कि तिल की खेती की शुरुआत उन्होंने इस बार पहली बार किया है, क्योंकि ये जो खेती करते हैं इनकी अपना धान गेहूँ जैसे हमने बताया शुरू शुरू में। तिल की खेती की अगर हम बात करते हैं तो तिल हमारा जो खरीफ की तिलहन की फसल है, हमारे जनपद बिजनौर में तिल की खेती पिछले दो तीन साल, तीन सालों से हम लोगों ने प्रयास किया है कि जनपद में तिल की खेती को बढ़ावा दिया जाए, क्योंकि हमारी भारत सरकार भी चाह रही है कि तिलहन का उत्पादन अधिक से अधिक हो, जिससे हमको तेल विश्व दूसरे देशों से आयात न करना पड़े, हम तेल पर आत्मनिर्भर हों। तो भारत सरकार के सहयोग से, आईसीआर के सहयोग से हमारा कृषि विश्वविद्यालय जो है, वहाँ के हमारे वाइस चांसलर साहब हैं professor doctor K K Singh sir, निदेशक प्रसार महोदय doctor P K Singh sir हैं। आप सभी के सहयोग से दिशा निर्देशन में हम लोगों ने जनपद बिजनौर में तिल की खेती को बढ़ावा देने का काम शुरू किया है। और तिल इस बार अगर हम बात करते हैं खरीफ में हम लोगों ने 50 किसानों के खेतों पर तिल का प्रदर्शन भी आयोजित कराया है, जिससे कि तिल की खेती करके किसान अधिक लाभ ले। तिल की खेती करने से किसानों को एक जैसे नहीं कहते हैं कि बीच में दूसरी फसल ले लगाने के बजाय तिल की फसल 100 से 110-15 दिन में पक जाती है, कटी इसी कटाई हो जाती है, जिससे कि किसानों को एक अतिरिक्त आमदनी होती है। और साथ ही साथ तिलहन की उत्पादकता, तिलहन उत्पादन में भी बढ़ोतरी होगी, क्योंकि खरीफ में अभी तक तिलहन हमारे जनपद बिजनौर में नहीं लगाया जाता था। इस बार हमारे जनपद के किसानों ने लगभग 100 हेक्टेयर के ऊपर, पिछले दो, दो तीन सालों का प्रयास है, 100 हेक्टेयर के ऊपर तिल की खेती का इस बार हमारे यहाँ क्षेत्रफल है, क्योंकि तीन साल पहले हमारे जनपद में तिल की खेती होती नहीं थी। अभी तक हम लोग green tv के साथ इतनी जानकारी, क्योंकि तिल जैसे नहीं कहते तिल का तेल खाएंगे तो स्वस्थ रहेंगे, आपका जेब स्वस्थ रहेगा, क्योंकि अच्छी अतिरिक्त आमदनी आएगी। और आज के लिए, अभी के लिए इतना ही। फिर कभी मुलाकात होती है आपको green tv के साथ दूसरे फील्ड पर दूसरे प्रगतिशील किसान के साथ।
देखिए green tv यूट्यूब पर भी, बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।